मैं जो है बकरी ढूंढने गया था, बकरी बाघ ने खाई थी, उसको ढूंढने के लिए गया तो वो बकरी मिल गई झाड़ी में। उसी झाड़ी में बाघ भी छिपा था, वो अटैक कर दिया उसने।
uttarakhand में बढ़ता गुलदार का आतंक अब इंसानों के लिए जानलेवा साबित होने लगा है। गुलदार अब जंगलों में मवेशियों के साथ जाने वाले लोगों पर भी हमला कर रहा है, जिस कारण पिछले चंद महीनों में ही दर्जनों लोग घायल हुए हैं। इतना ही नहीं, सैकड़ों मवेशियों को भी गुलदार ने अपना निवाला बनाया है। पहाड़ में गुलदार के हमले की खबरों के बीच एक और खबर बागेश्वर के कांडा से आई है। यहाँ साठ वर्षीय विसंदत्त अपने मवेशियों के साथ गांव के पास जंगल में गए हुए थे और वहां घात लगाए गुलदार ने बकरियों पर हमला कर दिया। इसके बाद विशंदत्त अपने बकरियों को बचाने के लिए गुलदार से भिड़ गए और घायल हो गए। इस घटना के बाद गांव में दहशत का माहौल है और घटना की पूरी कहानी अपनी जुबानी बता रहे हैं विशन दत्त।
Uttarakhand Tak की टीम आज बागेश्वर जिला मुख्यालय से पैंतीस किलोमीटर की दूरी पर जेठाई गांव में पहुंची है। जेठाई गांव में लगातार पिछले चार महीनों से गुलदार का आतंक बना हुआ है। लगभग डेढ़ दर्जन मवेशियों को यहाँ पे गुलदार ने अभी तक निवाला बना दिया है और जो स्थानीय निवासी हैं उन पे भी यहाँ पे हमला गुलदार ने किया है। और देर शाम की घटना है, क्या कुछ कहेंगे चाचा, कब ये घटना हुई?
ये पौने पाँच बजे के लगभग।
हम्म तब आप क्या कर रहे थे?
मैं जो है बकरी ढूंढने गया था, बकरी बाघ ने खाई थी, उसको ढूंढने के लिए गया तो वो बकरी मिल गई झाड़ी में। उसी झाड़ी में बाघ भी छिपा था, वो अटैक कर दिया उसने मेरे ऊपर।
तो लगभग कितने समय से बना है गुलदार का आतंक?
गुलदार जो है करीब चार पाँच महीने से लगा इधर, ये बस करीब बारह चौदह बकरियां इसने खा दी थी।
बारह चौदह बकरी?
बारह चौदह बकरी।
अच्छा, तो कभी इसकी शिकायत वन विभाग वगैरह से?
शिकायत आज ही हो रही है, आज तक किसी ने की नहीं, आज कर रखी है, कल शाम के हॉस्पिटल में गया तभी हुई।
हम्म तो कैसे क्या घटना हुई चाचा, वो पूरा बताएंगे आप?
अब घटना क्या बताएं, ये तो बचने का होगा मेरा, बच गया मैं।
हम्म
जैसे मतलब उसने मेरे ऊपर अटैक किया था, शायद ही बचना था लेकिन बच गया मैं।
हम्म हम्म
बहुत जबरदस्त अटैक किया उसने, पीछे से कर दिया, पूरा मेरे ऊपर झूल गया वो झूल।
हम्म हम्म हम्म
बगल में जो मेरा आदमी था वो भी गिर गया उधर से।
हम्म
मैं तो खड़ा का खड़ा रहा, मैं गिरा नहीं, लेकिन वो जो आदमी था मेरे साथी वो गिर गया, उसको तो आवाज़ भी नहीं आई, मेरे मुँह से तो आवाज़ भी आई, मैंने आवाज़ की ही आवाज़ से ही उसको भगाया।
हम्म हम्म
बहुत जोर की आवाज़ आई तो मैंने आवाज़ से भगा दिया उसको, भग गया वो। मतलब बचने का होगा तभी भगा, नहीं तो भगना तो यार देखिए पोजीशन में आया था ना, पीछे से आप देख रहे हैं, घाव घू देख रहे हैं आप मेरे सके, मतलब बहुत तगड़ा ऑप्शन था उसका।
हम्म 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 तो क्षेत्र में, पूरे जेठाई क्षेत्र में पिछले चार पांच महीनों से गुलदार का आतंक बना हुआ है।
घर मैं घर में खा गया परसों दो बजे खा के गया नीचे घर में।
और अच्छा, घर में?
घर में दिन में यहाँ पर बैठे थे, दो ग्वाले बैठे थे नीचे, यहीं पर बकरियां ठहरी, वो झाड़ी के अंदर वहीं पर छिपा था, वहीं से जो है उसने दो बकरी को खा दिया।
घर हम्म
ये उसका नाम है तुम्हारा कृपाल सिंह का, कृपाल सिंह की बकरी खाई। उसके बाद ये प्रकाश घोड़ा वाला है उसका खाया। तीन बकरी गणेश सिंह की खाई, एक बकरी गणेश दत्त की खाई, एक और स्वर्गीय मंगल सिंह चंपा देवी का खाया, एक बकरी ये बच्चे सिंह की औरत का खाया, और और भी खाई किसी की बकरी। इतनी बकरियों का उसने।
तो चचा ने बताया जैसे कि लगातार क्षेत्र में गुलदार का आतंक बना है, खुद इन पे गुलदार ने हमला कर इनको घायल कर दिया है और लगातार ग्रामीण शिकायत भी कर रहे हैं कि क्षेत्र में पिंजरा लगाया जाए या गुलदार को पकड़ के अन्यत्र कहीं भेजा जाए अभ्यारण्यों में, लेकिन अभी तक कोई कार्रवाई नहीं हुई है। पूरे ग्रामीण जो हैं वो भयभीत हैं। घटना क्षेत्र में भय का माहौल है और सरकार को और वन विभाग को चाहिए कि क्षेत्र में जल्दी से कोई ऐसी व्यवस्था की जाए जिससे कि गुलदार को पकड़ के अन्यत्र कहीं भेजा जाए या पिंजरा लगाने की जल्दी यहाँ पे कार्रवाई की जाए। यही ग्रामीणों की मांग है। बागेश्वर के कांडा क्षेत्र के जेठाई गांव से जगदीश पांडे, Uttarakhand Tak.